नमस्कार साथियों, मध्य प्रदेश स्कूल शिक्षा विभाग से एक बड़ी खबर निकल करके आ रही, जहां स्कूल हुए इकतीस जनवरी तक बंद। तो दोस्तों एक बड़ी खबर है मध्य प्रदेश स्कूल शिक्षा विभाग से। जानेंगे इस जानकारी को डिटेल में, क्या शैक्षणिक स्टाफ को स्कूल आना है या नहीं आना है, या घर पर बैठ करके तैयारी करवाएंगे बच्चों की ऑनलाइन, या स्कूल में बैठना होगा शैक्षणिक गैर शैक्षणिक स्टाफ को। डिटेल में जानेंगे। आप शिक्षा विभाग से संबंधित लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हमारे वीडियो आपको लगातार मिलते रहें। चलिए साथियों, अब हम इस आदेश को रीड करते हैं। तो साथियों, जहां स्कूल कक्षा एक से लेकर के बारहवीं तक के बंद हो गए हैं और इसका आदेश जारी हो गया है। यह आदेश मध्य प्रदेश शासन स्कूल शिक्षा विभाग मंत्रालय बल्लभ भवन भोपाल द्वारा चौदह एक दो हज़ार बाईस को जारी किया गया है। क्या इस आदेश के तहत अतिथि शिक्षकों को अब स्कूल नहीं आना है, या सिर्फ बच्चों के लिए ही बंद हुए, या स्टाफ जो है गैर शैक्षणिक व शैक्षणिक स्टाफ उसे स्कूल आना है, या घर बैठ कर के ऑनलाइन क्लासेस चलाना है, जानेंगे हम इस वीडियो के अंतर्गत। साथियों, जैसा कि आदेश में दिया गया है, आदेश क्रमांक है चवालीस ए ऑब्लिक दो हज़ार बीस ऑब्लिक बीस दो। कोविड उन्नीस संक्रमण की तीसरी लहर को दृष्टिगत रखते हुए राज्य शासन एतद द्वारा विभागीय समसंख्यक आदेश दिनांक अट्ठाईस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को अपास्त करते हुए वर्तमान में गृह संख्या द्वारा जारी आदेश एफ पैंतीस नौ दो हज़ार बीस दो सी दो दिनांक चौदह बारह दो हज़ार बाईस के परिपालन में निम्नानुसार दिशा निर्देश प्रसारित किए गए हैं। कक्षा एक से लेकर के बारहवीं तक की समस्त स्कूल व हॉस्टल दिनांक इकतीस एक दो हज़ार बाईस तक पूर्णतः बंद रहेंगे। तो साथियों, जहां पहला निर्देश निकल करके आ रहा है, स्कूल में कक्षा एक से लेकर के बारह तक के समस्त स्कूल व हॉस्टल इकतीस तक पूर्णतः बंद रहेंगे। तो साथियों बिल्कुल टोटली बंद है। वहीं विद्यालय द्वारा ऑनलाइन पठन पाठन की व्यवस्था यथासंभव की जाएगी। तो जहां तक संभव है पठन पाठन की जो व्यवस्था की जाएगी वो ऑनलाइन की जाएगी। अब नेक्स्ट अगला दिया है, समस्त शैक्षणिक व गैर शैक्षणिक स्टाफ विद्यालय में प्रत्येक कार्य दिवस में नियमित रूप से उपस्थित रहेंगे। तो साथियों, जहां शैक्षणिक स्टाफ उपस्थित रहेगा, क्या स्कूल में ही आकर के बच्चों की ऑनलाइन पढ़ाई करवाएंगे शिक्षक जो शैक्षणिक स्टाफ है? इससे आगे देखते हैं, जैसा कि दिया गया है, माह जनवरी दो हज़ार बाईस में शासकीय विद्यालय में आयोजित होने वाली प्री बोर्ड परीक्षाएं टेक होम के रूप में संचालित होंगी। तो साथियों, जहां प्री बोर्ड परीक्षाएं जो होना है नौ से लेकर के बारहवीं तक जो परीक्षा है हाई स्कूल हायर सेकेंडरी की, तो वो परीक्षाएं होंगी, प्री बोर्ड परीक्षाएं जो होंगी टेक होम के रूप में संचालित होंगी। तो जहां घर पर रह करके ही बच्चे देंगे और इनके जो पेपर है वो भेजे जाएंगे, अब बच्चों को घर पर ही दिए जाएंगे। आगे दिया है, विद्यार्थी से प्रश्न पत्र व उत्तर पुस्तिकाएं प्राप्त करेंगे एवं निर्धारित समय सीमा में विद्यालय में उत्तर पुस्तिकाएं जमा करेंगे। इस दौरान कोविड उन्नीस प्रोटोकॉल का पालन अनिवार्यता सुनिश्चित किया जाएगा। तो दोस्तों एक बड़ी खबर है जहां मध्य प्रदेश स्कूल शिक्षा विभाग से कि विद्यार्थी विद्यालय में प्रश्न पत्र एवं उत्तर पुस्तिकाएं प्राप्त करेंगे एवं निर्धारित समय सीमा में विद्यालय में उत्तर पुस्तिकाएं जमा करेंगे। इस दौरान कोविड उन्नीस प्रोटोकॉल का पालन अनिवार्यता किया जाएगा। तो एक ये है। नेक्स्ट है निर्देश दिया है, उक्त निर्देश तत्काल प्रभाव से लागू होंगे, आगामी आदेश तक प्रभावी रहेंगे। इन दिशा निर्देशों का कड़ाई से पालन किया जाए। तो दोस्तों जहां एक बड़ी खबर यह है निकल करके आ रही, जहां उत्तर पुस्तिकाएं विद्यार्थी स्कूल से प्राप्त करेंगे और एक निर्धारित समय सीमा, इसकी समय सारणी जारी होगी, तो उस समय सीमा के अंतर्गत उन कॉपियों को जमा करेंगे विद्यालय में। तो ये मध्य प्रदेश स्कूल शिक्षा विभाग ने यह आदेश जारी किया गया है। वहीं बात करते हैं प्रतिभा पर्व का, तो प्रतिभा पर्व के भी जो हाँ सत्रह तारीख से प्रारंभ हो रही है, उसके लिए बच्चों के लिए घर पर प्रोवाइड कराई जाएंगी उत्तर पुस्तिकाएं, प्रश्न पत्र ये, और उसके लिए एक समय सीमा दी गई है। उस समय सीमा के बाद बच्चों से उन कॉपियों को कलेक्ट करके और उसके बाद मूल्यांकन किया जाएगा। तो दोस्तों ये मध्य प्रदेश स्कूल शिक्षा विभाग का यह आदेश है और ऐसे ही शिक्षा विभाग से संबंधित लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हमारे वीडियो आपको लगातार मिलते रहे। मिलते हैं अगले लेटेस्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।